C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। तेरहवां पाठ, Khet और बाड़, पृष्ठ एक सौ उनचास। रहमत एक किसान है। वो अपने खेत को गेहूँ उगाने के लिए तैयार कर रहा है। यहाँ पर रहमत का खेत और रहमत को दिखाया गया है। रहमत कहता है, मुझे अपने खेत के चारों ओर बाड़ चाहिए। मुझे कितनी तार खरीदनी पड़ेगी? रहमत पता करना चाहता है कि चारों तरफ से खेत के घेरे की लंबाई कितनी है। क्या तुम इस चित्र से यह पता कर सकते हो? हर बाजू की लंबाई उसके पास लिखी हुई है। यहां पर रहमत खेत को नाप रहा है। खेत की भुजाएं हैं 9 Meter, 9 Meter, 15 Meter और 21 Meter. यहां पर रहमत का चित्र है। वो कहता है, खेत का Ghera चौवन Meter लंबा है। एक अन्य चित्र में रहमत को बाड़ के साथ दिखाया गया है। रहमत ने बाड़ के लिए 70 Meter तार खरीदा। पृष्ठ 150। यहां पर रहमत के खेत का चित्र और रहमत और बाड़ का चित्र है। रहमत ने बाड़ को हाथ से पकड़ रखा है और साथ ही गणपत का चित्र है। गणपत सोच रहा है, मुझे भी अपने खेत के लिए ऐसा ही करना चाहिए। इसी के नीचे यहां पर एक बार फिर गणपत और रहमत के चित्र हैं। गणपत रहमत से कहता है, क्या तुम मुझे अपना बचा हुआ तार दे सकते हो? मैं उसे अपने खेत के लिए इस्तेमाल करूंगा। रहमत ने कहा, ओह जरूर, क्यों नहीं। रहमत ने गणपत को कितना तार दिया? रिक्त स्थान। इस पृष्ठ के सबसे नीचे की तरफ खेत का चित्र और गणपत का चित्र है। गणपत ने अपने हाथ में बाड़ उठा रखी है। गणपत ने रहमत को धन्यवाद दिया और अपने खेत के आसपास बाड़ लगानी शुरू कर दी, लेकिन उसे और तार की जरूरत थी। गणपत के खेत के घेरे की कुल लंबाई कितनी है? रिक्त स्थान। गणपत को अपने खेत के लिए और कितना तार चाहिए? रिक्त स्थान। यहां पर पांच भुजाओं वाला एक खेत का चित्र है, जिसकी भुजाओं की लंबाई इस प्रकार है: 9 Meter, 15 Meter, 15 Meter, 9 Meter और 18 Meter.
पृष्ठ एक सौ इक्यावन। अभ्यास का समय एक। यहाँ कुछ और खेतों के चित्र दिए गए हैं। पता करो कि सबसे लंबा Ghera किसका है। क। यहाँ पर एक खेत का चित्र है जिसकी चार भुजाएँ हैं। भुजाएँ इस प्रकार हैं। एक भुजा पंद्रह Meter, दूसरी भुजा छह Meter, तीसरी भुजा पंद्रह Meter और चौथी भुजा चौबीस Meter. Ghera बराबर रिक्त स्थान Meter. ख। यहाँ पर एक अन्य खेत का चित्र है जिसकी छह भुजाएँ हैं और इन छह भुजाओं की लंबाई इस प्रकार है। पहली भुजा नौ Meter, दूसरी भुजा छह Meter, तीसरी भुजा तीन Meter, चौथी भुजा छह Meter, पांचवी भुजा छह Meter और छठी भुजा बारह Meter. Ghera बराबर रिक्त स्थान Meter. ग। यहाँ पर एक तीन भुजाओं वाला खेत दिखाया गया है। इस खेत की भुजाएँ इस प्रकार हैं। पहली भुजा नौ Meter, दूसरी भुजा बारह Meter और तीसरी भुजा पंद्रह Meter. Ghera बराबर रिक्त स्थान Meter. घ। यहाँ पर छह भुजाओं वाला एक और खेत दिखाया गया है। इन भुजाओं की लंबाई इस तरह से है। पहली भुजा पंद्रह Meter, दूसरी भुजा नौ Meter, तीसरी भुजा पंद्रह Meter, चौथी भुजा पंद्रह Meter, पांचवी भुजा नौ Meter और छठी भुजा पंद्रह Meter. Ghera बराबर रिक्त स्थान Meter. पृष्ठ एक सौ बावन। दो। चंदू के पिता उसके गाँव में जवान कहलाते हैं। सत्तर वर्ष की उम्र में भी वो स्वस्थ हैं। क्या तुम उनकी अच्छी सेहत का राज जानते हो? वो रोज सुबह सैर करने चंदू के खेत पर जाते हैं और खेत के चारों ओर चार चक्कर लगाते हैं। वो कुल मिलाकर कितनी दूरी तय करते हैं? चार गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान Meter बराबर रिक्त स्थान किलोमीटर। यहाँ पर एक आयताकार खेत का चित्र है, जिसकी लंबाई 150 Meter और चौड़ाई 100 Meter है। इस खेत के चारों तरफ़ चंदू के पिताजी को चक्कर लगाते हुए दिखाया गया है। तीन, गणपत की पत्नी दर्जी की दुकान पर काम करती है। उसे मेज पोश के चारों ओर लेस लगानी होती है। उसने 100 Meter लेस खरीदी। नीचे दिए गए मेज पोश का चित्र देखो और ये बताओ कि एक मेज पोश के लिए कितनी लेस की ज़रूरत पड़ेगी। रिक्त स्थान।
यहां पर एक आयताकार मेजपोश का चित्र है, जिसकी लंबाई एक Meter पचास Centimeter और Chaudayi पचास Centimeter है। तीन मेजपोशों के लिए कितनी लेस की जरूरत पड़ेगी? रिक्त स्थान। बंडल में कितनी लेस बची होगी? रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ तिरपन। खुद करके देखो। एक, नीचे दी गई अलग-अलग आकृतियों के घेरे की लंबाई पता लगाओ। इशारा, तुम धागे का प्रयोग कर सकते हो। यहां पर एक आयताकार चित्र है। इस चित्र में क, ख, ग और घ चार आकृतियां दिखाई गई हैं। ये आकृतियां कुछ खानों को घेर कर बनाई गई हैं। खाना गिनो और पता लगाओ हर एक आकृति में कितने खाने हैं, किस आकृति में सबसे कम खाने हैं, किस आकृति में सबसे Zyada खाने हैं। दो, बीस Centimeter लंबा धागा लो, उसके सिरों को जोड़ते हुए अलग-अलग आकृतियां बनाओ। इसे अगले पृष्ठ पर बने चौकोर खानों पर करो। पता करो हर आकृति में कितने खाने हैं। सबसे बड़ी आकृति कौन सी है? सबसे छोटी आकृति कौन सी है? हर एक आकृति का Ghera कितना है? शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों से कह सकते हैं कि वो आधे से कम घिरे खाने को न गिनें और आधे से Zyada घिरे खाने को एक खाना मान लें। आगे चलकर ये समझ उन्हें संख्याओं के सन्निकटन यानी राउंडिंग ऑफ में मदद करेगा। पृष्ठ एक सौ चौवन। तीन, दो वर्गों को जोड़कर तुम कितनी अलग-अलग आकृतियां बना सकते हो? नीचे दिए गए चौकोर खानों पर दर्शाओ। हर एक आकृति का Ghera कितना है? यहां पर एक आयत है जिसके 255 खाने हैं। पहली पंक्ति का सातवां खाना और दूसरी पंक्ति का आठवां खाना नीले रंग से रंगा हुआ है और उसमें तिरछी रेखाएं भी खींची गई हैं। इस गतिविधि को तीन वर्गों के साथ भी करो। पृष्ठ 155। अभ्यास का समय एक। एक वर्ग का Ghera 12 Centimeter यानी सीएम है। क, इस वर्ग के एक कोने से एक Centimeter का छोटा वर्ग काट दिया गया है। आकृति ख का Ghera Zyada होगा या कम? उसकी लंबाई पता लगाओ। यहां पर दो वर्गों के चित्र हैं, वर्ग क और वर्ग ख। प्रत्येक वर्ग की भुजा तीन Centimeter की है। वर्ग ख में दाहिनी तरफ का सबसे ऊपर का एक कोना एक Centimeter काटकर दिखाया गया है।
ख, अगर एक Centimeter का Warg काट दें ताकि आकृति ग बन जाए तो ग का Ghera कितना होगा? यहां पर दो वर्गों के चित्र हैं, Warg क और Warg ग। नई आकृति ग में ऊपर की भुजा में से एक हिस्सा सबसे बीच में से एक Centimeter काटकर दिखाया गया है। दो, क, नीचे दिए गए Warg घ के घेरे की लंबाई पता लगाओ। ख, Warg घ में से एक Centimeter के आठ Warg काट दिए गए। इससे नई आकृति ड़ बन गई। आकृति ड़ के घेरे की लंबाई कितनी होगी? यहां पर दो चित्र हैं, एक घ और दूसरा ड़। चित्र घ के प्रत्येक भुजा की लंबाई पांच Centimeter है। आकृति ड़ में एक Centimeter के आठ Warg काटे हुए दिखाए गए हैं। ग, इस एक Centimeter के घेरे की लंबाई है रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान। क्या हम कह सकते हैं कि Warg के घेरे की लंबाई चार गुणा एक Centimeter है? पृष्ठ एक सौ छप्पन। तीन, एक हॉकी का मैदान इक्यानवे Meter चालीस Centimeter लंबा और पचपन Meter चौड़ा है। मैदान के घेरे की लंबाई कितनी होगी? चार, उषा और वालसम्मा दौड़ लगा रही हैं। उषा भीतरी गोले में दौड़ रही है, वालसम्मा बाहरी गोले में दौड़ रही है। वालसम्मा उषा से तेज दौड़ती है, पर फिर भी दौड़ हार जाती है। क्या तुम बता सकते हो क्यों? रिक्त स्थान। यहां पर दो गोलों का चित्र है, जिस पर एक गोले में उषा और दूसरे में वालसम्मा को दौड़ते हुए दिखाया गया है। साथ ही यहां पर दो बोर्ड लगे हैं, एक में लिखा है आरंभ और दूसरे में अंत। क्या तुमने कोई ऐसी रेस देखी है जहां दौड़ने वाले अलग-अलग जगह से शुरू करते हों, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है? सोचो, ऐसा क्यों होता है? यहां पर तीन गोले दिखाए गए हैं। इन गोलों पर अलग-अलग तीन बच्चों को दौड़ते हुए दिखाया गया है। यहां पर चार बोर्ड लगे हैं, जिनमें से तीन पर आरंभ और एक पर अंत लिखा है। पृष्ठ एक सौ सत्तावन।
स्कूल का बगीचा। कक्षा तीन और कक्षा चार के छात्रों ने सोचा कि बगीचे में कुछ सब्जियाँ उगाई जाएँ। उन्होंने एक जगह का चुनाव किया जो इस चित्र जैसा लगता था। यहाँ पर कक्षा तीन और चार के बच्चे दिखाए गए हैं और उनके बीच में दो बगीचे दिखाए गए हैं, बगीचा एक और बगीचा दो। इन दोनों बगीचों के बीच में एक रास्ता भी है। दोनों ही कक्षाओं के छात्रों को लगा कि बगीचा एक बड़ा था, इसलिए दोनों ही बगीचा एक लेना चाहते थे। अचानक नीतू ने कहा, यहाँ पर दो बच्चों के चित्र हैं। पहला बच्चा बोला, मुझे लगता है कि दोनों बगीचों में बराबर जगह है। दूसरा बच्चा बोला, हाँ, हो सकता है, चलो पता करते हैं कि क्या ये सही है। नीतू ये कैसे पता लगाए कि दोनों बगीचों में बराबर जगह है कि नहीं? पृष्ठ एक सौ अट्ठावन। चलो कुछ करके देखें। एक, अपनी कक्षा में रखी मेज को देखो। सोचो कि उस पर कितनी गणित की किताबें रखी जा सकती हैं। याद रहे कि किताबें एक दूसरे पर ना रखी हों और किताबों के बीच में जगह भी ना बचे। अपना अंदाजा यहाँ लिखो। रिक्त स्थान। अब अपने अंदाजे की जाँच करो। तुम कितनी किताबें रख पाए? रिक्त स्थान। तुम्हारे अंदाजे में और किताबों की सही Sankhya में कितना अंतर है? रिक्त स्थान। यहाँ पर एक बच्चा टेबल पर किताबें रखता हुआ दिखाई दे रहा है। दो, एक और मेज ढूंढो। अब इन प्रश्नों के उत्तर तुम स्वयं दो। क, क्या ये मेज पिछली मेज से बड़ी है? हाँ या नहीं? ख, अंदाजा लगाओ कि इस मेज पर गणित की कितनी किताबें आ सकती हैं। रिक्त स्थान। ग, अपने उत्तर को जांचो। तुम गणित की कितनी किताबें रख पाए? रिक्त स्थान। घ, दोनों मेजों के आकार में अंतर है। रिक्त स्थान किताबें। तीन, क, गणित की कितनी किताबों को अखबार के एक पन्ने से ढक सकते हैं? रिक्त स्थान किताबें। ख, अब तुम अपनी गणित की किताब को अखबार के आधे पन्ने से ढकने की कोशिश करो। ग, क्या तुम अपनी किताब को इस छोटे कागज से ढक सकते हो? पृष्ठ एक सौ उनसठ। घ, वो सबसे छोटा कागज ढूंढो जिससे तुम अपनी किताब को ढक सकते हो। पता करो कि क्या तुम्हारे दोस्त ने तुमसे छोटा कागज इस्तेमाल किया। चार, क, इस चित्र में सबसे बड़ी पत्ती कौन सी है? यहाँ पर एक वर्गाकार चित्र है जिसमें 225 खाने हैं। इसमें चार पत्तियाँ बनाई गई हैं। ये पत्तियाँ कुछ वर्गों को ढक रही हैं।
ख, बगीचे से कुछ पत्तियाँ इकट्ठी करो। हर एक को इस चौखाने वाले कागज़ पर रखो। उनके किनारों का Ghera बनाओ और पता करो कि हर एक पत्ती में कितने खाने हैं। ग, सबसे बड़ी पत्ती कौन सी है? घ, सबसे छोटी पत्ती कौन सी है? पृष्ठ 160। पाँच, क, इस हरे रंग के बड़े Warg में एक Centimeter वाले कितने छोटे Warg हैं? ख, क्या तुम छोटे वर्गों को गिने बिना उनकी Sankhya जल्दी से पता करने का तरीका सोच सकते हो? यहाँ पर हरे रंग का एक Warg है जिसमें एक एक Centimeter के कुछ Warg बने हुए हैं। छह, अनुमान लगाओ कि एक Centimeter वाले कितने वर्गों से ये नीले रंग की आयत भर जाएगी। यहाँ पर नीले रंग की एक आयत है। इस आयत में खड़े में चार Warg और पड़े में आठ Warg हैं और प्रत्येक Warg एक Centimeter का है और बाकी जगह खाली है। अपना अंदाजा यहाँ लिखो, रिक्त स्थान। अब इस आयत को छोटे वर्गों से भरकर अपने अंदाजे की जाँच करो। सात, इस चित्र को देखो। क्या तुम इसे चार बराबर हिस्सों में बांट सकते हो? हर हिस्से में वर्गों की Sankhya बराबर होनी चाहिए। यहाँ पर एक लड़की का चित्र है। यहाँ पर एक Aakriti है जो समान आकार के बारह वर्गों से मिलकर बनी है। पृष्ठ 161। पहेली, घर और कुआँ। राघवन के पास ज़मीन का एक टुकड़ा है। इस ज़मीन पर चार घर हैं और बीच में एक कुआँ है। वो इस ज़मीन को अपने चार बच्चों में बराबर बांटना चाहता है। हर एक को एक घर मिलना चाहिए और सभी दूसरे के हिस्से में जाए बिना कुएँ का इस्तेमाल कर पाएँ। क्या तुम ज़मीन को बांटने में उसकी मदद कर सकते हो? हर एक हिस्से में अलग रंग भरो। यहाँ पर एक ज़मीन के टुकड़े का चित्र है जिसमें बराबर आकार के सोलह Warg बने हुए हैं। इसके बीचों बीच एक कुआँ है और साथ ही चार घर भी बने हुए हैं। इसी के साथ तेरहवां पाठ Khet और बाड़ अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.